तो ये वाला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, ये एक अच्छा सा सवाल है, इस क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। तो अगर इसमें कहा जाता है कि देखो ये जो सवाल है ये कह रहा है कि अगर हमारे पास refracting angle of prism A है और रिफ्रैक्टिव मटेरियल ऑफ prism जो म्यू है किसी मटेरियल ऑफ prism का वो कॉट ए बाई टू है, तो कॉट ए बाई टू को मैं लिख सकता हूँ कॉस ए बाई टू और डिवाइडेड बाई यहाँ से साइन ए बाई टू, बड़े आराम से इसको लिख सकता हूँ। और एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन पूछा जा रहा है, हम सबको पता है जो म्यू होता है, म्यू का फार्मूला होता है mu is equal to sine यहाँ से A plus del minimum del minimum divided by two और यहाँ से साइन ए बाई टू, और ये पूरा जो म्यू है वो बराबर है कॉस, यहाँ से देखो कॉस ए बाई टू और यहाँ से साइन ए बाई टू, तो यहाँ से sine A by two sine A by two को यहाँ से कैंसिल कर दिया, तो यहाँ से जो हमें इक्वेशन मिला कॉस ए बाई टू यहाँ से और यहाँ से sine A plus del minimum और डिवाइडेड बाई टू के बराबर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कॉस मैं कॉस ए को लिख सकता हूँ ninety minus ninety minus A by two, sorry sine में कन्वर्ट हो जाएगा ना, तो ये मैं कॉस को लिख सकता हूँ, अरे बेटा यार भाई हम्म हम्म तो यहाँ से इसको मैं लिख सकता हूँ, यहाँ से इरेजर खुल जा भाई, हम्म तो इसको मैं पहले मिटा देता हूँ बच्चों। तो यहाँ से हम्म इसको मैं लिख सकता हूँ साइन, टेक्निकल चीज़ है ना बच्चों, तो अगर एक बार ख़राब हुआ, इसको मैं साइन ए बाई टू ऐसे लिख सकता हूँ, यहाँ से sine A plus del minimum और डिवाइडेड बाई यहाँ से टू, तो यहाँ से नाइन्टी को मैं पाई बाई टू लिख सकता हूँ बड़े आराम से, और यहाँ से ए बाई टू और ये सब बराबर है ए बाई टू और प्लस यहाँ से डेल मिनिमम बाई टू, तो बड़े आराम से यहाँ से डेल मिनिमम कैलकुलेट हो जाएगा। तो यहाँ से पाई बाई टू और यहाँ से माइनस ए बाई टू और माइनस ए बाई टू और डेल मिनिमम उधर ही रहने देता हूँ डिवाइडेड बाई टू, तो यहाँ से पाई बाई टू माइनस यहाँ से आधा आधा जोड़ोगे तो एक आ जाएगा ए, और यहाँ से del minimum divided by two, del minimum divided by, तो डेल मिनिमम की जो वैल्यू आ जाएगी वो पाई माइनस टू ए के इक्वल, पाई मतलब होता है एक सौ अस्सी डिग्री और टू ए के बराबर आ जाएगी। तो अपना जो डी ऑप्शन है वो मैच कर जाता है सही सही, ठीक है ना। तो I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.